मुश्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर और आज हम अपनी इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं कि पुरानी pension योजना को फिर से लागू किया जाए, इसकी मांग होने लग गई है अभी फिलाल जो है NPS यानि National Pension System चलता है हमारे देश के अंदर जैसे पुरानी pension क्या होती थी कि जो government employee हुआ करते थे जो रिटायर होते थे तो जब तक उनकी death नहीं हो जाती तब तक सरकार उनको पैसे देगी तो वो एक तरीके से उसको कहते है pension अगर एक व्यक्ति जिसकी pension बन गई है मतलब कि वो government job में था अब उसकी pension आ रही है अगर उसकी death हो जाती है तो उसकी wife को अगर ओरत थी तो उसके पती को जो है वहाँ पर pension मिलनी लग जाती है तो यह जो system था old pension system हुआ करता था और इसको 2004 में भार सरकार ने बंद कर दिया था reason यह था क्योंकि इससे बहुत जादा burden बढ़ रहा था एक तरीके से बहुत जादा रुपया देना पड़ रहा था जिसके करके यहां पर NPS यानि national pension system को लागू किया गया था तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि अब यह क्यों वापस मांग उठ रही है कि पुरानी pension योजना को लागू किया जाए ओविसली सरकारी करमचारियों के लिए है यह और साथ ही साथ आपको पता चलेगा कि national pension system यह सरकारी लोगों के लिए भी है और जो private है उनके लिए भी है बहुत important scheme है जिसमें आप जाओंगा इस चीज़ को मैं चलिए फिर start करते हैं देखे PDF के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूं कि PDF कहा मिलेगी तो description box में एक telegram का link दिया मिलेगा तो जाकर आप वहां से PDF डाउनलोड कर सकते हैं अभी जैसे कि मांग उठ रही है कि जो पुरानी जो pension योजना है या राजस्तान ने का है राजस्तान ने का है कि अगले वित्यवर से यानी financial year से वो क्या करेगा old pension system को वापस लाएगा जो राजस्तान के जो चीफ मिनिस्टर है गहलोग जी उन्होंने कहा है कि हम जो हैं जो करम सरकारी करमचारी हैं जिन्होंने इतने साल सरकार को दिये हैं नहीं न कहीं उनको contribution डिया जाना चाहिए सरकार की तरफ से ये अशोग एलोग जी का कहना है जो राजस्तान के चीफ मिनिस्टर है अब यहां पर जब राजस्तान ने का तो इसके साथ साथ 36 गड़ भी जो है वो कह रहा है कि मैं भी इसी नीती का पालन करूँगा या नहीं क कि मैं भी old pension scheme जो है वो लागू करूँगा इसके अलावा केरल आंदरपरदेश असम यह यहां पर जितनी भी सरकारें हैं वो कह रहे हैं कि हम भी old pension scheme को वापस लाने का विचार बना रहे हैं समीतियां यहां पर बना दी गई हैं खैर अभी फिलाल जो national pension system है उसको समझते हैं दीखें केंदर सरकार ने इसकी शुरुवात की थी 2004 में शहस्तरवलों को चुड़कर यानि कि जो armed force हैं उनको इस system से बाहर रखा गया था इनके लिए pension है जब यह retire होते हैं तो सरकार इनको pension देती है 2004 के बाद क्या हुआ कि कोई भी government employee उसको pension नहीं दी जाएगी वो NPS के त ट्रेक्टी बनाने के लिए या फिर कहें कि के अंदर सरकारी करमचारियों को इससे और ज्यादा लाप पहुंचाने के लिए इस scheme के अंदर कुछ फेर बदल किये थे फेर बदल ऐसे थे कि इसके अंदर tier 1 और tier 2 दो scheme है tier 1 जो है वो एक तरह की permanent scheme है अगर इसके अंदर पैसे डाले जाएंगे तो वो permanently मतलब कि निकालेंगे तब जब जब आप retire होंगे तब ही उसी वक्त निकाले जाएंगे यह कुछ एक दो over exemption है बहुत ज़्यादा emergency आगी मुश्किल से इस tier 1 की scheme के अंदर दो या तीन बार ही आप पैसे निकाल पाएंगे मतलब कि जब तक आपका retirement plan चल रहा है उस plan की अवदी के दोरान जब वो खतम हो जाता है उसके बाद तो बेशक आप निकाल लोगे tier 2 क्या है tier 2 में आप एक mutual fund के तरीके से इसमें आप पैसे डालिए आपको जूड़ तो आप पैसे निकाल लीजी तो यह tier 2 है tier 1 के अंदर tax की छूट दी जाती है tier 2 के अंदर tax की छूट होती है tier 2 के अंदर tax की छूट नहीं होती तो यहाँ पर जो हैं वो कुछ योजनाए या फिर कहें कि कुछ बदलाव किये गए थी ताकि सरकारी करमचारियों को या फिर जितने भी देश के अंदर जो करमचारी हैं जो लोग हैं वो NPS की तरफ आकरशित हो जाए अब National Pension Scheme सरकार के लिए pension देनदारियों से छुटकारा पाने का तरीका था actual में 2000 के टाइम में एक news आई थी उस news में बताया था कि pension से कितना ज़्यादा रिन बढ़ता जा रहा है कितना ज़्यादा पैसा इसमें देना पड़ रहा है लोगों को जो सरकारी करमचारी थे अब रिटायर हो चुके हैं उनको कितना ज़्यादा पैसा देना पड़ रहा है तो इस लिए इस प्रोब्लम से छुटकारा पाने के लिए NPS को introduce किया गया था अब NPS की जो शुरुवात है या फिर इसको introduce किया गया था इसके लिए संशोधन करना पड़ा था वो संशोधन था Central Civil Service Pension Rules 1972 यानि केंद्रिय सीवल सेवा पैंशन नियम 1972 यह संशोधन हुआ था अब यहां पर NPS जो है वो सरकारी करमचारियों को यह अनुमती देता है कि वह अपने पूरे करियर में वही किसी सरकारी करमचारी माने कि उसने 25 साल की एज में कोई सरकारी नोकरी ली हो अब उसकी retirement 60 year के उपर हो रही हो तो वो अपनी इस पूरे time के दोरान उसने जितना पैसा NPS के तहत जमा करवाया है वो उसे किस तरीके से invest करना जाता है वो खुद decide कर सकता है इसका क्या मतलब हुआ देखिए NPS के अंदर कोई भी इंसान पैसा इसके अंदर invest कर रहा है तो आपको यहाँ पर option देते हैं कि आप अपना पैसा किस तरीके से invest करना जाते है इसके तीन types हैं तीन types कैसे हैं एक है equity एक है corporate bond एक है government bonds equity का मतलब होता है share market corporate bond का मतलब है आपके पैसा आप जब इस NPS के अंदर डालेंगे तो company जो private company है वो इसका use करेंगे और एक government bond होता है जो मतलब कि बहुत जादा secure माना जाता है इसके अंदर आपको government की तरफ से पैसा मिलेगा ऐसे समझो सधारन भाशा में अब या है कि आपने आप सोचो कि 25 साल की age में आपने पैसे जमा करने शुरू कर दिया आपने कहा कि मैं अपनी salary में से देखे इसमें 10% starting में 10 था लेकिन आप 14% जो है वो salary का आपको देना पड़ता है NPS के दंदर तो आप आपने माना कि 10,000 मानले कि 10 या मैं इसको मान लेता हूँ कि 20,000 कि भई एक बंदे की 20,000 salary है और इसका 14% हो जाएगा कितना हो जाएगा 14% अगर मैं divide करूँ तो यह हो गया 2800 ठीक है 2800 रुपया वो जो है वो NPS के अंदर हर महीने दे रहा है हर महीने दे रहा है तो वो 2800 रुपया है वो इस रुपयों को कैसे divide करना जाता है कि वो equity के अंदर कितना लगाएगा वो corporate bond के अंदर कितना लगाएगा या वो government bond के अंदर कितना लगाएगा actual में जो ये age होती है न 25 इस वक्त लोग सोचते हैं यार थोड़ा सा risk ले लेते हैं क्योंकि equity जो होती है यानि कि इसके अंदर share market का योगदान होता है यानि share market ही होते है तो इसमें खत्रा जादा होता है लेकिन return rate इसके काफी अच्छे होते है तो यहाँ पर suggest किया जाता है जो एक manager होता है इसके अंदर NPS के अंदर वो आपको suggest करके देगा कि आप equity के अंदर चले जाएए आपको investment return अच्छा मिल जाएगा यहाँ पर अगर आपकी age जादा है इसमें 75% जो पैसा है आप equity के अंदर लगा सकते हो बाकी जो है यहाँ पर corporate bond या government bond के अंदर आप अपना पैसा लगा सकते हो आज की rate में यह NPS जो है वो सरकारी नोकरियों के लिए मतलब कि जो सरकारी नोकरी के अंदर जो करमचारी उसके लिए तो है जो private अवेक्ती है उसके लिए भी NPS काम करता है यानि आप भले ही अपना खुद का business ला रहे हो, freelancer हो या फिर आप अपने माता पिता का एक तरीके से भरना चाहते हो कि भई या मैं मेरे माता पिता काम नहीं कर रहे लेकिन एक तरीके से दिखा दूँगा उनका business है तो definitely आप इसके अंदर कर सकते हो इसमें 18 से लेकर 70 साल तक की investment कर सकते हैं, मतलब कि आपकी age 18 से minimum 18 होने चाहिए maximum मतलब इस age से ज़्यादा investment नहीं कि NPS के अंदर पैसा नहीं डाल सकते 18 से लेकर 70, यह age criteria हो जाता है यहाँ पर अच्छा सेवा निवरिति यानि जब retirement होती है तो उसके बाद pension रासी का एक हिसा एक सूम होती है यानि लंशम निकाल लेते हैं, for example आप 25 साल से, मैं example 30 से ले लेता हूँ क्योंकि मैंने इसको calculate किया हुए, आपने 30 साल से पैसा जमा करना शुरू किया और आपने माने की 60 साल तक पैसा जमा किया, तो 30 साल हो गया और हर महीने आपने 9,000 पैसा जो है वो यहाँ पर जमा किया तो लग बग लग बग 32 लाख रुपया हो गया, तो 32 लाख रुपया हो गया इसके उपर आपको return भी अच्छा मिलेगा, अब कुल मिलाकर यहाँ पर काफी अच्छा खासा return होकर मैं इस पैसे को, for example मैं एक क्रोड कर लेता हूँ, ठीक है, एक क्रोड मैंने आपको for example ऐसे मैं लिए 32 लाख रुपय, एक क्रोड रुपय हो गया, तो यहाँ पर आप जो है, जब रिटायर होंगे, तो लंब सम जो है, आप इसमें से एक पैसा निकाल सकते हैं, कितना लंब सम पैसा निकाल सकते हैं, 60% जो है, इसमें से पैसा निकाला जा सकते हैं, बाकि जो 40% जो पैसा बज जाता है, उसको आप वार्सिक यानि एनुटी खरीदने के लिए कर सकते हैं, मतलब कि यहाँ पर होगा कि महीने का आप उसमें वो लेंगे जैसे कि सेलरी के तोर पर हर महीने आपको इतना पैसा मिलेगा हर महीने पर नहीं चाते तो आप कोऊगे कि मुझे छे महीनों के उपर इतना पैसा देदो या साल के उपर इतना पैसा देदो लेकिन निकाल सकते हो आप एक बार में 60% लेकिन 40% आपको हर महिने की हिसाब से मिलेगा clear हुआ तो यह हो जाता है यहाँ पर आपके सामने NPS अच्छा NPS को regulate और implemented कौन करता है देखे regulate इसको करता है PFRDA यानि कि pension fund regulatory and development authority जैसे कि भारत के अंदर जो bank है bank को regulate कौन करता है RBA जो share market है उसको regulate कौन करता है C B ठीक है इसको कौन करता है C B ऐसे ही NPS को कौन regulate करता है PFRDA तो यह ध्यान रखना है exam में पूछा जा सकता है कि PFRDA किसको regulate करता है या NPS regulate किसके द्वारा करवाया जाता है इसके विशेस्ता है मैं आप लोगों का बता दूँ कि क्या-क्या इसके features है देखे NPS जो है वो all citizen model है यानि इसके अंदर सभी नागरिक शामिल है भारत के हो जोई वो NRIB हो इसके अंदर शामिल है 18 से लेके 70 साल की age के बीच NPS के अंदर शामिल होने के अनुमती दे गई है यह एक सहभागी योजना है जहां क्या होता है कि एक करमचारी जो है वो सरकार के समान योगदान के साथ वेतर में अपने pension pension course में योगदान करता है यानि कि उसने कहा कि मैं हर महीने 5000 रुपे जमा कराऊंगा तो उसका एक pension course जो है वो यहाँ पर बन जाता है अब यहाँ पर जो है वो उसका जो उसने रुपेया जो जमा कराया है उस रुपेया को यूज किया जाता है यानि उस फंड को यूज किया जाता है इन्वेस्ट करने के लिए अब इस इन्वेस्ट ये जो है इन्वेस्ट कौन करता है यह invest करता है pension fund manager यह pension fund manager जो है वो आपको scheme देगा आप जैसे का ना कि आप equity के अंदर जाना चाहते हो या फिर corporate bond के अंदर जाना चाहते हो या governmental bond के अंदर जाना चाहते हो लेकिन ऐसा नहीं है कि आप पूर्ण सारे के सारे रूपए आपने corporate bond के अंदर लगा दिया नहीं यहाँ पर ratio रखा गया है कि आप maximum है जो equity के अंदर 75% तक लगा सकते हो सारा पैसा equity के अंदर नहीं लगा सकते है clear 2019 में जो finance ministry है उसने कहा था है कि के अंदर सरकार में जो करमचारी के पास pension fund है और जो निर्वेश पैटन है उसका भी वो chain करने का विकल्प है मैंने कहाँ ना tier 1, tier 2 इसके साथ साथ वो अपने scheme का भी चाहें तो वो अपने equity के अंदर पैसा जमा करा रहे हैं जितना करा रहे हैं आने वाले time में उसको वो change कर सकते हैं यानि इसके अंदर बहुत ज़्यादा flexibility दे रखी है इनोंने अब जैसे आपको बता चुका हूँ कि 60% पैसा निकाल सकते हैं और ये कोई tax नहीं लगता है इसके उपर tax free होता है tier 1 जो होता है tier 1 जैसे मैंने आप लोगों को बता है लेकिन बहुत कम होता है वो chance अब यहाँ पर जो है आपने पैसा जमा करा है एक permanent के तोर बे अब यहाँ से आप जब पैसा निकालते हो 60% इसके उपर tax नहीं देना पड़ता tax free होता है लेकिन यहाँ पर tax देना पड़ जाता है यह tax के चुट tier 1 के अंदर है और जो 40% वज़ाता है उसके उपर tax लगता है यहाँ पर और यहाँ तक कि एक निजी व्यक्ति भी इस योजना का विकल्प चुन सकते है clear हुआ अब पुरानी जो pension योजना थी उसके बारे में आप लोगों को बताऊ देकि यहाँ पर क्या था यह यह योजना जो थी उस वक्त एक लाख रुपया थी जब वो रिटायर हुआ एक लाख इंकम पे रिटायर हुआ उसको 50% इस इंकम का pension के तोर पे मिलेगा अब यहाँ पर तो fix होगी एक त्रीक्य से अब pension पर होने वाले खर्च को कौन वहन करता था भाईया सरकार वहन करती थी अर्दो हजार चैरमी इसको बंद करती आ गया लेकिन यहाँ पर जो आम फोर्स है उनके लिए चीज अभी भी चल रही है old pension scheme उनके लिए चलती है अब जो एकनोमिस थे उनका कहना थे कि कि एक व्यक्ती काफी लंबी उमर तक अगर जी रहा है तो उससे काफी ज़्यादा burden हो रहा है for example अगर वो 60 की एस में retire होता है और 80 साल तक अगर वो जीता है तो 20 साल तक आप सोचिए 50-50 हजार उपे अगर for example उसको 50 जार की retirement काफी जादा पैसे होते हैं उस वक्त retirement होती है तो मैं अगर कहूं कि 50 जार उसकी salary मतलब कि retirement हो रही है 50 जार उसको हर महीने मिल रहा है तो 20 साल तक उसको कितना मिलेगा तो यहाँ पर कहीं न कभी burden हो रहा है कि अगर एक पती ने अपने इसमें पैसे डाले तो क्या पत्नी को मिलेगा बेशक मिलेगा पती की मिर्ति के बाद पत्नी को पैसा जाएगा अगर पत्नी ने डाले तो पती को चला जाएगा अगर दोनों की death हो गई तो इसके अंदर एक nominee होता है कि आप अपने एक नोमनी चुन के जाएए कि वो पैसा उसको मिल जाएगा NPS के अंदर पैसे निकालने की भी स्कीम अलग है कि आप कितना पैसा निकाल लो उसके बाद जो बच गया पैसा उसको पैंशिन के तोर पे हर महीने ले लो इसके अंदर बहुत सारी स्कीम से अब उनके लिए तो अलग वीडियो बनाऊंगा तो बहुत लेंथी बन जाएगी तो NPS से काफी अच्छी स्कीम है जो प्राइवेट करम चारी है उनके लिए यह बहुत बढ़िया स्कीम लगती है अब राष्टिय पेंशन परणाली से संबंदित मुदे यानि कि नैशनल पेंशन सिस्टम से क्या-क्या मुदे हो रहे है दिखे जो ओल्ड पेंशन कीम है इसके अंदर जो सरकार करमचारी है सरकारी करमचारीयों को लिए थी वहाँ पर उनको जो पेंशन मिलती थी जो उनके लिए फॉर्मला था वो निर्धारित था और उनके लिए बाद में अगर महंगाई बढ़ रही है तो महंगाई राहत जो है उनको साल में दो बार महंगाई राहत भी दी जाती है मतलब उनकी pension में विधी हो जाती है ऐसा समझो और एक journal provident fund का भी उनको प्रावदान दिया गया था देखे journal provident fund एक तरीके से GPF जो है वो tier 2 के बराबर ही है mutual fund के तरीके से समझो इसको ठीक है? दोनो mutual fund के तरीके से ही है तो यह नहीं कह सकता है कि अब NPS के अंदर GPF नहीं है GPF जो है वो tier 2 ही है clear? हालांकि NPS के जो करमचारी है उसको कितना देना पड़ता है? 10% जो है वो यहाँ पर अपना जमा कराना पड़ता है खिलाल इसकी जो limit है वो 14% तक भी कर दी गई है और यह कोई जो है वो GPF lab नहीं है मतलब कि अब यहाँ पर एक चीज़ समझने है कि यहाँ पर GPF नहीं है लेकिन यहाँ tier 2 है साथ-साथ NPS के अंदर जो पैसा जाता है न वो equity या corporate bonds या governmental bonds उसके अंदर जाता है तो वहाँ पर एक salary या कहूं कि pension ना निर्धार इतनी होती कि आप कहूं कि जब मैं retire होँगा तो क्या मुझे 70,000 पर मत मिल जाएंगे वो depend करता है कि उस बस आपको return कैसा मिला होगा वही share market काफी risky होता है कभी-कभी आपको return अच्छा देता है तो आपके पैसे बन गए वहाँ पर कभी-कभी नहीं मिलते तो पैसे जो है वो कम होने की chances हो जाते है तो इसलिए यहाँ पर आपको क्या होता है कि एक last में आप जब retire होते हैं तो आपको कितना पैसा मिलेगा इसमें decide नहीं होता है इसमें पता ही नहीं चल पाता है यह निश्चित होता है कौन इसके लिए rule बनाता है या फिर इसको चलाता है तो वो PFRDAE ही है ठीक है और यह जो है वो department of financial service के अंतरगत काम करता है इसके काम क्या होते हैं कि देखें जितने भी agencies हैं जैसे pension fund manager हो गया central record keeping agency हो गया तो इनकी नियुकती करना इनका कारे करने यह सारे काम जो है वो PFRDA के द्वारा करवाया जाता है अच्छा NPS के तैट pension उद्योग विकास इसको बढ़ावा देना उसको नियंतरन करने का कारे अटल pension यूजना इन सब का परमंदन जो है वो PFRDA के द्वारा किया जाता है तो ये तो था National Pension Scheme और Old Pension Scheme फिलाल जो है राजस्थान सरकार Old Pension Scheme वो वापस अगले साल से अगले वित्यवर से इसको लागू करने जा रही है अविसली जो सरकारी करम चारी है उनके लिए तो खुशी की बात है क्योंकि उनकी सैलरी से कोई पैसा कटेगा नहीं सारा पैसा जो है वो एक तरीके से सरकार को देना पड़ेगा तो उनके लिए कही न कही रहात है उनको लास्ट में जो रिटायर होंगे तो उनको डेफिनिटली एक फिक्स अमाउंट के तोर पे पैंशन दी जाएगी वो वेश्य खुश होगे इससे कैर इस पर जानना होगा कि इससे कितना ज़्यादा रिन बढ़ेगा या फिर कितनी ज़्यादा लाबतायक है यह हमें जानने की बहुत ज़्यादा जुरूरत है कैर अपने विज़ार आप रख सकते हैं वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और आप लोगों को मैं बता चुका हूँ कि पेडियाफ कहा मिलेगी तो दिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलिग्राम का लिंक दिया है तो वहां से आप लोग इस वीडियो की पीडियाफ डाउनलोड कर सकते हैं साथ ही चाथ शेर कर सकते हैं वीडियो को आज वेले चैनल को तैंक यू फोर वोचिंग दिस वीडियो